हेलो स्टूडेंट्स आपका मेरी चैनल स्मार्ट स्टडी में स्वागत है स्टूडेंट्स आज हम डारेक्टेट ओफ एजुकेशन के तरव से धी जाने वाली वर्क्षिट नंबर 52 करेंगे जो की क्लास 6 तू 8 के लिए है ये वर्क्षिट 3rd September 2020 की है तो यहाँ पे आप अपना नाम लिखेंगे यहाँ पे आप अपने क्लास टीचर का नेम लिखेंगे तो आएए शुरू करते हैं आज की वर्क्षिट वर्क्षिट शुरू करने से पहले बिटा प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए तो आईए देखते हैं आज की वरक्षिट प्रकर्ती के रंग आज की वरक्षिट में हमें रंगों के बारे में बताया गया है तो देखते हैं ज़रा क्या बताया गया है रासाइनिक रंगों के निर्मान और उप्योग से जीवन को खत्रा पैदा होता है और साथ ही वे नदी तालाबो आदिक को भी प्रदूशित करते हैं जो भी रसाइनिक रंग है रसाइनिक रंग कों से होते हैं पैटा ऐसे रंग जो रसाइनों से मिलकर बने हूँ तो रसाइनिक रंगों के निर्मान और उप्योग से जब हम इनका यूज करते हैं अब देखो क्या कहता है कि पहले की जमाने में क्या होता था गुफाओं में बने प्रारंभिक चित्रों से यह सपस्ट होता है कि आधुनिक युग तक पोदों के भागों प्रत्वी के खनीजों से निकाले गए प्रकरतिक रंजकों का प्रयोग मानव द्वारा कलाकरतियों अलए तो प्रारंभिक चित्र जाते थे अगर हम पूरानी आपना इतिहास देखते है तो उसमें देखिने कि जो प्रारंभिक चित्र वहांपर बी क्या कियी जाता था रंग किया जाते थे जो भी मुष्तिय के खनीज़ों से निकलता था। उस समय किसी रसाइनों का प्रयोग नहीं किया जाता था, तो उस समय भी जो मानव की कृतियां थी, कपड़े थे, रंग, मूर्तियां जितनी भी थी, उनको क्या किया जाता था, कलर किया जाता था, रंग किया जाता था, बट वो क्या होता था, प्राकर्तिक रंग होता था, व वो हमारे लिए आच्छा है परियाव रन के लिए भी क्या आच्छा है रोसोई के घर के सधक्डान समान कोई भी रंग प्राकर्तिग रंग हम घर मे कंदी से गुलाबी या लाल रंग इसी तरह भूरा रंग किसी आ जाता है बगीचे की मिटी से या कोफी से कोफी को अगर आप किसी कपड़े पर रगेंगे या किसी भी मूर्ती जिसको भी आप चाहते हैं कलर करना उसको कलर करेंगे तो कैसा रंग आ जाएगा भूरा रंग तो ऐसे रंगों को क्या कहते हैं प् यूकसान दायक प्राथमिक रंगों को मिलांट अन्य रंग भी बना है छो सकते हैं आपITY से कम लगलग शैर्द इसके लावा स्ट्रोबेरी से भी अगर स्ट्रोबेरी को किसी कपड़े पर रगड़ोगे तो रेड शेड आ जाएगी देखो अद्रक है प्याज है हम इन सब का यूज कर सकते हैं देखो यहां पर कोफी दिया है ग्रीन लीव्स हरी पतिया दी गई है लाल गोभी दी गई है प्लांट के पार्ट्स दिये गए हैं जिससे हैं तो अब देखें यहां पर कुछ एग्जामपल दिये गए ला रंग हमें किसे मिलेगा है चुकुंदर गोभी लाल पत्ता गोभी भी ख़ते है लाल पत्ताङ है। या नील, नील से भी में क्या मिलेगा, नीला कलर मिलता है, पीला कलर किसे मिलेगा, देखो आपको पता होगा, पीला कलर किसे मिलता है, हल्दी से, केसर से, गैंदे का फूल देखा है, आपने कैसा होता है, यलो होता है, तो गैंदे के फूल से, या चाई की पतियों से, इन सब देखो आगे क्या है यदि आप प्रकरतिक रंगों का प्योग करते हैं तो आप इसकी प्रकरती सुंदर्ता के मुह में पढ़ जाएंगे अगर इनका कलर का यूज करने लग जाएंगे तो इनकी जो मुह हो है सुंदर्ता और एक स्वास्ते के लिए जो अच्छा लगेगा गोगरिन का मतलब है कि जो बें प्रकरती से हमें हमें उसका उपयोग करना है तो epay tuga रंगों का समझे लो ये भी रंग चाहिए तो हमें प्राकरतिक रंगों काप्रियोग करना है .енд QR मिया तो यह है गोगल और इसके कौशिन इसर देखते हैं क्या दिये गया है कौशिन इंसर में ? भोग आसान से चुषन इस बार ना하는데 रंग जो हानिकारक होते हैं, जो रंग हानिकारक होते हैं, वो कौन से हैं, रासाइनिक रंग या प्राकर्तिक रंग, तो हानिकारक कौन से होते हैं, रासाइनिक रंग, सिर्फ आपको सही विकल्प चुलना है, लाल रंग किस से मिलता है, हल्दी से या चुकुंदर से, किस से म प्रकर्ति को प्रयोग करते हुए प्रकर्तिक रंगों का प्रयोग कीया यह जित्थ छित्र दिखाया गया एक कागज पर सुंद०र चित्र कारी करिए ऐक क्या करो हा एक प्लेन पेपर लेना है उससे। बीज भी संडर सी कोई भी ड्रोइंग बनाई गर उस पर क्या करना है? उस प्राकरतिक बना वैसे पैंट के गराना जो है जो प्रोचिह बनाने है और उस पर काम तब यह प्राकरतिक बना चिकनी मि मा बना कर उसे!!!! जो घर में हमें मिलते हैं या जो पेड़ पोदो के भाग है उनहीं का प्रियोग करके हमें क्या बनाना है उसको पेंट करना है तो बेटा आज की वक्षित बहुत ही आसाम थी और आपकी वक्षित कम्प्लीट हो गई है यह पेंटिंग और जो यह काम दिया गया आप अपनी जरूर कीजिएगा ड्रोइंग वाला काम और मुर्ति बना के अपने टीचर को दिखाईएगा फोटो सेंड कीजिएगा और तो अपनी वक्षित को कम्प्लीट कीजिए और प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थैंक्यू स्टूरेंट्स